हाई गाईज आज हम बनाने जा रहे हैं चोकलेट केक इनखो कर विदाउट ओवन ओके खोकह बनाने के लिए हमारे इंग्रीडियनगेंट हां वन फूर्च कप और ओए मिल्क जो कि वॉब्म रहना चाहिए ना कि कोल्ड रहना चाहिए ना कि हओट वन कप मैदा रिफाइंट फ्लोर टू टेबल इस्पून कोको पॉडर 1 4th teaspoon baking soda 1 by 2 यानि half teaspoon हमने लिया है baking powder और हमने याँ gems लिये जो कि हम decoration पर use करेंगे वनने लिया है 1 teaspoon vanilla essence 1 teaspoon vinegar and salt 1 pinch और यहाँ पर हम milk made use करेंगे जो कि है 1 cup and amount उसका रेगा कुछ 400 gram and हम salt जब कि हम cookar में bag करेंगे उसके लिया हम salt use करेंगे जबसे पहले कीक बनाने के लिए हम एक cookar लिए cookar में salt एड़ करेंगे जो कि हम पुरे cookar में ठैला देंगे salt को अब इसमें अपना stand रख लेंगे और cookar की लिए को हमसे धख देंगे और फ्लेम को मिडियम कर लेंगे यह दस मिनट के लिए फकतार रहगा सबसे पहले केक का पैटर बनाने के लिए हम लेंगे मिल्कमेट जो कि है 400 gram का जो कि हम पूरा ही लेंगे अब हम इसमेट करेंगे अपना ओल फिर हम इसमेट करेंगे मिल्क फिर हम इसमेट करेंगे विनेगर एन अख लाग बैनीला एसल्स और हम इस अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि यह बिल्कुल भी आलाग ना रहे अच्छे से मिक्स करने हमें से इसे अच्छे से जला कर मिक्स कर लीजिए झाट झाना लुटरा झाल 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 के बिल्कुल झाल झाल अब देखे रहे हैं अच्छा साब मिक्स होगा यह जो केक का बैटर है यह हमने बनाया है सबसे पहले 400 ग्राम मिल्क मेट देन एक चुथाई कप मिल्क एक चुथाई कप आइल देन इसमें हमने अपना वैनिला ऐसे और विनेगर एड़ किया और अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इस बैटर में अपना मैदा एड़ कर रहे है जो कि हम चान के एड़ करेंगे इसमें उपर से हमने कोको पाउडर एड़ कर लिया है और फिर हम इसमें बेकिंग सोडा एड़ कर रहे है और देन बेकिंग पाउडर और इसे हम अच्छे से चान लेंगे सारे हमने आटे को चान कर अब हम इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें मिक्स कुछ इस तरीके से करना है राइट हैंड की तरफ चलाते हुए हमें इसे ओवर मिक्स नहीं करना है उतना ही मिक्स करना है जिसमें इस अच्छे सरीक से मिल जाए एला सब इसमें पींच ओफ सॉल्ट एड़ करेंगी इसकी कंसिस्टेंसी हमने फ्लोइंग रखनी है कि यह इसली से बेकिंग मोल्ड पे चला जाए और याद आखे एक भी गोठलिया या निशाननी पढ़िजे इसे थीन करने के लिए या फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में लाने के लिए हम इसमें मिल्क भी आइड कर सकते हैं यह अब हमने अपने वेटर को बेकिंग मोल्ड में डाल दिया है चुकि कुछ इस शेप में है यह देखे अब हमने अपने केक को बेक होने के लिए कुकर में रख दिया है और हम अपने से लेड लगाके कुछ 40-45 मिनट तक पकने देंगे कुकर से निकालने के अधा हमारा केक कुछ इस प्रकार दिखेगा और अब हम इसे थंड़ा होने देंगे जब हमारा केक रेड़ी हो जाए तब हम इसे पलट लेंगे और पलट के हम इसे डेकुरेट कर देंगे जैम से और मिल्कमेट से तो हमारा केक कुछ इस प्रकार दिखेगा ठेंक्यू